नसीब जिनके उचे और मस्त होते हैं इंतिहान भी उनके जवर्जस्त होते हैं हैलो दोस्तो मैं हूँ राहूल कुमार और आज इस वीडियो में हम लोग सिखेंगे कि रैखिक समिकरण को कैसे हल करते हैं तो उससे पहले दो लाइन इसके बारे में जान लिजिए कि यहाँ है क्या तो देखिए वैसा समिकरण जिसमें चर का घात एक हो यानि कि चर का पावर एक हो यानि कि एक स्वाई जेड वाला जो रहता है न उसका पावर अधियेक रहता है न तो उसे रैखिक समिकरण कहते हैं तो रेखिक समिकरन किसे कहते हैं समझ लिए आप लो तो और एक बार सिम्पल से समझ लिजिए कि वैसा समिकरन जिसमें एवी सीडी वाला जो अच्छा रहता है उसका पावर एक रहता है उसे रेखिक समिकरन कहते हैं अब देखिए इसको किस तरह से बनाया जाता है इसको मैं बहुत ही सिंपल से शुरू करूँगा और हाई लेबल तक आपको लेकर जाऊंगा तो इसलिए मैंने सबसे पहले सबसे छोटा और असान उधारं लिया हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए तो द इंडिया में वेज़तो पकिस्तान में वेज़तो देखिए जैसे कि मानली जी यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर इक जात दो जाती का है यहाँ पर थी एक्स हैं इसमें एक्स लगाएं यानि कि यह एक्स वाला जाती कहाएं और इसमें कुछ नहीं लगाएं और इसमें भी कुछ नहीं लगाएं तो इसका मतलब क्या मालूम चलता है यह दोनों एक जाती कहाँ तो दोनों को अलग अलग कर देते हैं यानि कि जो जीष जाती कहाँ उसर उसको ख़देल देते हैं तो दिखे जैसे में इसको बनाने का एक नियम है किसमें यह वाला चीन दिया जाता है इसका अलग फाइसन है किसमें इस तरह का किया जाता है किस त तरीका हर चीज का अलग अलग नियम होता है न को है अपर इस तरह से बनेगा तो समीकरन बनाते समय यह वाला चेन का उपयोग कीजिएगा ठीक अब देखिए ठीरी एकसली लिख रहे हम यहाँ पर और इसको उधर भागा देंगे यानि कि यह 11 है तो पहले इसको उतार दीजि गुणा है तो भागा हो जाएगा भाग है तो गुणा हो जाएगा याद रखिएगा पहचे से कि बराबर के बाहर जो जाता है उस पर जाता है तो उसका चीन बतल जाता है जैसे कि मान लिजिए कि कोई भी विक्ति हमारे देश में है तो उसको कहते हैं कि देश में है अधि जैसे ही वह बराबर के उस पड़ जाएगा उसका चीन ही बदल जाएगा जोड है तो घटाव हो जाएगा घटाव है तो जोड हो जाएगा गुणा है तो भाग हो जाएगा और भाग है तो गुणा हो जाएगा तो यहाँ को याद होगे अच्छे से अब देखिए यहाँ दो पलस में है तो इधर आएगा तो अब क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस दो फिर इसी वाला फाइसन वाला चीन को उपयोग करेंगे और देखिए यहाँ पर लिखेंगे अब X को केवल यही पर छोड़ना है और इसके साथ भी अंक है ना तो इसको भी उधर कर दिजिए यह भी X के जाती का थोरी ही है तो अंक है तो इस जाती का है ना इसमें अंक है तो इसको भी हम उधर भागा देते हैं तो इसको करने के लिए क्या करेंगे देखिए हम x को यहीं पर रख देते हैं अब देखिए यहां बताइए तो आप कि 3x हैं तो x में और 3 के बीच में कौन सा संबंद है कौन सा रिस्ता है इन दोनों के बीच में जानते हैं कौन सा रिस्ता है गुणा का रिस्ता है कोई चीन नहीं दिया रहता है न और दोनों साटा हुआ रहता है तो उसमें समझ लिजिएगा कि गुणा का रिष्टा है जैसे कि माल लिजिए और भी एक्जामपल मैं आपको यहां पर समझा रहा हूं माल लिजिए कि 2x है 3x है या 4x है या 2x² है तो इन सभी के बीच में दे गुणा के चीन दोता है इधर तो उदर जाता है तो भागा मैं हो जाता है तो बराबर कि उदर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा भागा में हो जाएगा तो पहले 9 है नो तो 9 को लिख दिजिए और भागा में आएगा तो नीचे आएगा कहां आएगा नीचे आएगा तो 3 को नीचे लिखेंगे समझ में आए यह कैसे बना दखिए यहां पर हैं 3 X के साथ गुड़ा में ठीक तो उस पर जाएगा तो भागा में हो जाएगा और भागा में होगा तो नीचे लिखाएगा देखेए भागा वाला को एक बाटा देकर लिखा जाता है तेक बाटा 3 लिखते हुआ ही हमने डिरेक्ट ही 9 के नीचे 3 लिख दिया है अब देखिए यहाँ पर यह जो 3 से 9 जो है कटेगा तो कटेगा तो हम कटा देंगे और हमारे लिए असान हो जाएगा तो 3 के पाड़ा में कितने बार में 9 है ती-3 का 9 यानि कि X बराबर आया 3 तो इस तरह से रैखिक समिकरण को हल किया जाता है समझ गया आप अचे से और एक उधारों लेकर यहाँ पर आपको मैं समझा दे रहा हूँ देखिए जैसे कि मान लिजिए हैं 2X हैं पलस 7 हैं बराबर 8X हैं माइनस 5 हैं इस तरह का समिकरण है इस बार हलका सा बढ़ा लिया होना आगे और भी बढ़ा बढ़ा लेकर आपको बताऊंगा आगले वीडियो में बहुत ही एडवांस लेवल तक आपको लेकर जाओंगा सिर्फ मेरा वीडियो देखते रहेगा देखिए तो इसमें कौन सा फाइसन कचीन दिया जाता है यह वाला दिया जाता है ठीक अब देखिए इसमें भी हम वही काम करेंगे एक जाती वाले को एक साथ और जाती वाले को एक साथ है यानि कि सबसे पहले इनको हम अलग-अलग करेंगे जो जीर जाती का है उसको उधर लेकर जाएंगे समझ में आ रहा है अपने लोगों को तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर 7 है और यहाँ पर 2X है यहाँ पर 8X है और यहाँ पर –5 है ठीक तो यह काम करते हैं देखिए जो बड़ा होता है न उधर उसको लेकर चले जाए क्या मैंने कहा कि जो जीस जाती का जीधर बड़ा होता है न उधर यह उसको लेकर चले जाए देखिए तो इस साइड में जानते हैं यह जाती का बड़ा आंक है यह तो छोटा है न 2X है तो इस जाती को इधर ही रहने देते हैं तो यहाँ पर हम रहने देते हैं 7 और देखिए इस जाती का इधर वाला 5 है न तो उसको इधर लाइए तो 5 माइनस में तो इधर आएगा तो हो जाएगा पलस 5 समझ में आ रहा है मैंने क्या किया देखिए जिधर जिस जाती का बड़ा होता है न तो उसको उधर ही लेकर चले जाते हैं तो अब देखिए यहाँ पर हो गया इधर 7 था बड़ा था इससे तो देखने में लग रहा है न सिंपल इस तरह से समझी है कि देखने में लग रहा है कि जो छोटा होता है वह बड़े के पास जाता है बड़ा थोरी बड़ा ना वह ही न जाएगा बड़े के पास काम रहेगा तो तो उसी तरह से यहाँ पर भी देखिए साथ जो है माइनस पांच से बड़ा है तो इसलिए हमने माइनस पांच को साथ के पास लेकर चलेगा अब देखिए यहाँ पर यह 8 बढ़ा है इससे तो देखिए हम पहले इसको लिखे देते हैं इधर ही है न तो इसको लिखे देते हैं इधर अब देखिए यह छोटा है न तो इसको इधर लेकर आ जाईए अब इसके साथ इसके परिवार का है न तो इसको इधर लेकर आ यह प पांच बारा और इधर भी क्या करना है played घटाव काचीन है तो घटाएंगे तो देखी यहाँ पर घटाएंगे तो क्या आएगा 6 आएगा न क्ये एक्स ठीक अब फिर हमें क्या करना है एक्स को अलग कर देना है और एक जाती वाला है न याँ अच्छे और 12 तो इनको एक साइड में कर देना है और देखिए हम X को अलग करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम 12 है यहां पर 12 लिक देते हैं और इधर आएगा तो देखिए गुणा में है न इधर आएगा तो भागा में आजाएगा यानि कि नीचे आजाएगा और इधर बच देखिए है न तब 6 से यह अभी कट जाएगा दू बर में यानि कि X बराबर दू आया तो इस तरह से रैखिक समिकरान को बनाते हैं अगला वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको किस तरह से दिघात समिकरान को बनाते है निची इसके का पार पर पावर दो रहता है अगला वीडियो में और भी बताऊंगा कि किस तरह से पावर तीन वाले को बनाते है एक्स के पावर फोर वाले को कैसे बनाते है या सब जीतना भी है न वह सब मैं आपको बता दूँगा तो यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और वेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा ताकि याने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे और हम यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताए तभी तो हमें मालुम चलेगा और अगला वीडियो आपकी स्टॉपिक पर देखना चाहते हैं यह भी कमेंट कर सकते हैं ज सी टपिक पर बना दूंगा और यह वीडियो आपको आच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना अधी नहीं लगा होगा तो डिस लाइक करना लेकिन हमें अपना फीड़ बैक जरूर देना तभी तो हमें मालूम चलेगा